हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? I hope you all are doing great. आज हम लोग डिस्कस करेंगे CHAPTERWISE MOST IMPORTANT QUESTIONS for PHYSICAL EDUCATION CLASS 12 2022 board examinations. एक बात मेरी हमेशा याद रखना कि PHYSICAL EDUCATION जैसे सब्जेक्ट में अच्छा स्कोर करना कोई बड़ी बात नहीं है। बहुत ईजिली आप लोग के अच्छे मार्क्स आ जाते हैं अगर आप लोग के पास कुछ ऐसे क्वेश्चंस हो जो ज़्यादातर एग्जाम में रिपीट होते हैं। यूजुअली ये सब्जेक्ट बच्चों के पास एक एडिशनल सब्जेक्ट होता है तो बच्चे इस पर ज़्यादा ध्यान नहीं देते हैं। इसलिए मैं हर साल आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस बनाता हूँ जिन पे आप लोग अगर फोकस करोगे तो आपके डेफिनेटली मार्क्स इंप्रूव होंगे ही होंगे, गारंटीड है इस बात की। ठीक है, my name is Harsh Thapar, I am a commerce graduated teacher and let's start. देखो, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की मैं बात करूं, जो सबसे पहला आपका चैप्टर है वो है yoga and lifestyle. Yoga and lifestyle जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस बनते हैं वो है ओबेसिटी से रिलेटेड। बहुत ज़्यादा क्वेश्चंस आते हैं कि ओबेसिटी को हम कैसे कंट्रोल करें, क्या बेनिफिट्स हैं कुछ आसन के, वज्रासन हो गया, हस्तासन हो गया, त्रिकोण आसन हो गया, बहुत सारे ऐसे आसन होते हैं जिनसे काफ़ी ज़्यादा हमें बेनिफिट्स मिलते हैं ओबेसिटी को लेके। ओबेसिटी एक इंडिया का इशू नहीं है, ओबेसिटी पूरे वर्ल्ड का ही एक इशू है। बहुत दिक्कत होती है पूरी दुनिया को ओबेसिटी को लेकर प्रॉब्लम होती है। तो ओबेसिटी इसलिए ज़्यादातर इंपॉर्टेंट क्वेश्चन माना जाता है, ज़्यादातर एग्जाम में क्वेश्चन रिपीट होता है। सिमिलर पैटर्न डायबिटीज़ के साथ भी चलता है। ठीक है, बाकी बीमारियां भी होती हैं लेकिन डायबिटीज़ और ओबेसिटी ये दोनों ऐसी बीमारी है जिन पे आपको ज़्यादातर फोकस करना है। जितना ज़्यादा आप लोग इस पे फोकस करो उतने ज़्यादा आप लोग के मार्क्स इंप्रूव होंगे। और मैं ज़्यादा कुछ आपको लर्न करने के लिए नहीं कह रहा ना, प्रोसीजर, बेनिफिट्स और कॉन्ट्राडिक्शन ही तो आप लोगों को याद करने हैं ना। कॉन्ट्रा इंडिकेशंस हो गए, बेनिफिट्स हो गए, प्रोसीजर हो गए, कर लो याद इनके जो जो भी इनके आसन होते हैं उससे रिलेटेड, ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा आप लोगों को। ठीक है, नेक्स्ट जो हमारा चैप्टर है वो है PHYSICAL EDUCATION AND SPORTS for CWSN child with special needs. तो इसमें जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनते हैं वो है type of disability, its causes and nature. कौन कौन सी तरह की डिसेबिलिटीज होती है बच्चों में और उनके कॉजेज क्या हैं और उनका नेचर क्या है, उनको कैसे करेक्ट करना है, कैसे ठीक करना है, वो भी काफ़ी बार एग्जाम में पूछा जाता है। और strategies to make physical activities accessible for children with special needs. हम कैसे जो CWSN children है उनको हम कैसे PHYSICAL एक्टिविटीज़ प्रोवाइड करें, कैसे, कैसे कौन सी स्ट्रैटेजी होनी चाहिए जिनको फॉलो करके हम लोग उनको एक हेल्प कर सके इसके रिगार्डिंग। ठीक है, क्योंकि चाइल्ड विद स्पेशल नीड्स बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट चैप्टर इसलिए बन गया है और इससे डिसेबिलिटी और इसी पे ज़्यादातर क्वेश्चन इसलिए आते हैं क्योंकि बहुत ज़्यादा मुश्किल होता है यार बच्चों के साथ डील करना ना, इसलिए कुछ स्ट्रेटेजीज होनी वहाँ पर बहुत ज़रूरी है जिसके थ्रू हम इनको गैदर कर सके, इनको ठीक कर सके बच्चों को। Getting my point. अब नेक्स्ट जो हमारा चैप्टर है वो है physiology and injuries in sports. इससे जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस बनते हैं वो है effect of exercise on cardio respiratory system. बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये कि एक्सरसाइज का कार्डियो रेस्पिरेटरी सिस्टम पे क्या फ़र्क पड़ता है। बहुत ज़्यादा बार एग्जाम में क्वेश्चन पूछा गया है। आपके पास जो भी बुक आप फॉलो कर रहे हो उसको, इस क्वेश्चन को अच्छे से पढ़ लो, समझ लो, याद कर लो, गारंटीड आपको पेपर में देखने को मिल जाएगा ये क्वेश्चन। साथ ही में effect of exercise on muscular system भी होता है कि एक्सरसाइज का मस्कुलर सिस्टम पे क्या इम्पैक्ट पड़ता है या क्या इफेक्ट पड़ता है, बताओ आप। ठीक है, फिर आता है bone and joint injuries. Bone bone and joint joint injuries के ऊपर भी काफ़ी बार क्वेश्चंस आते हैं, क्योंकि खेलते कूदते वक्त हमारी बोन्स और हमारे जो जॉइंट्स होते हैं उनमें इंजरीज हो जाती हैं, फ्रैक्चर्स हो जाते हैं, डिसलोकेशंस हो जाते हैं, ग्रीन स्टिक हो जाता है, उनको कैसे ठीक किया जाए और कैसे योगा है बेनिफिशियल है उसके लिए। और भी बहुत सारी चीज़ें होती हैं कि हम लोग कैसे बोन एंड जॉइंट इंजरीज को ठीक करें। गेटिंग my point. धीरे धीरे हर चीज़ में सुधार आता है। ऐसा कुछ नहीं होता कि अगर आपकी कोई चीज़ फ्रैक्चर हो गई है तो आपको इमीडिएटली उसका सोल्यूशन मिल जाए, ये सब लॉन्ग टर्म में होता है, ठीक है। एक्सरसाइज करनी पड़ती है, अच्छा खाना खाना कर खाना खाना पड़ता है, मेडिसिन लेनी पड़ती है, सब चीज़ों को लेके ही हमारी जॉइंट इंजरीज और बोन इंजरीज ठीक होती हैं। नेक्स्ट जो हमारा चैप्टर आता है वो है psychology and sports. Psychology and sports बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट चैप्टर है इसलिए क्योंकि जब तक आपका माइंडसेट सही नहीं होगा ना तब तक आप स्पोर्ट्स में अच्छी परफॉर्मेंस नहीं दे सकते। इसमें आता है आपकी पर्सनैलिटी। पर्सनैलिटी के ऊपर ज़्यादातर क्वेश्चन पूछे गए हैं, बहुत ज़्यादा बार एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है क्या इसकी डेफिनेशन और इसके कौन से टाइप्स हैं, इसके ट्रेट्स एंड टाइप्स भी पूछे जाते हैं आपसे, ठीक है। और साथ में आपसे पूछा जाता है meaning, concept and types of aggression in sports. Aggression in sports पे ज़्यादातर एग्जाम में क्वेश्चन आता है। बहुत सारे ऐसे प्लेयर्स होते हैं जो अग्रेसिव हो जाते हैं खेलते वक्त, तो उसको कैसे करेक्ट करें, इसका मतलब क्या होता है, इसके टाइप्स कौन कौन से होते हैं, किस किस तरह का अग्रेशन होता है लोगों में स्पोर्ट्स के वक्त, तो वो आपको बताना होता है। बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये भी। देखो नेक्स्ट जो हमारा चैप्टर है वो है training in sports. Training in sports से जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनते हैं वो है एंड्योरेंस के ऊपर, और साथ साथ आपका जो दूसरा क्वेश्चन बनता है वो है फ्लेक्सिबिलिटी के ऊपर। दोनों अपने आप में बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। मैं ये नहीं कहूँगा कि क्वेश्चन नंबर वन ज़्यादा इंपॉर्टेंट है या क्वेश्चन नंबर टू, दोनों अपने आप में बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एग्जामिनर के फेवरेट क्वेश्चन है। एंड्योरेंस से पूछता है कि बताओ एंड्योरेंस की डेफिनेशन क्या है, कैसे हम लोग एंड्योरेंस को डेवलप करें अपनी बॉडी के अंदर, ऐसी कौन सी ट्रेनिंग है जो हमें हेल्प करेगी। सिमिलर पैटर्न फॉर फ्लेक्सिबिलिटी के ऊपर भी ये क्वेश्चन पूछता है, ठीक है। ये सारे के सारे क्वेश्चन जो मैंने आप लोगों को बताए ये सब बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इन सारे क्वेश्चंस को अच्छे से प्रैक्टिस करना। मैं कुछ ऐसा नहीं कह रहा कि आप कोई स्पेशल बुक लो, अब जो बुक भी फॉलो कर रहे हो उसमें आपको ये क्वेश्चन देखने को मिलेंगे, टॉपिक्स देखने को मिलेंगे। इनको अच्छे से पढ़ लो, समझ लो और याद कर लो, ठीक है। तब तक के लिए all the very very best. Channel को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और साथ में लगे बेल आइकन को प्रेस कर देना। Thank you.